नमस्कार किसान भाइयों, आप सब कैसे हैं? आप सब अच्छे होंगे भगवान की कृपा से, भगवान शिव की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। तो किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे मोथा घास को जड़ से ख़त्म करने के लिए जो दवा हम छिड़काव करके दिखाए थे आपको। तो पंद्रह दिन के बाद, छिड़कने के ठीक पंद्रह दिन के बाद पहले आप लोग जान लीजिए इसमें छिड़काव कितना किए हैं किसान भाइयों। तो ये मोथा घास एकदम दूब घास एकदम जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो इसके लिए हम इसमें छिड़काव किए हैं मीरा इकहत्तर एक पैकेट, आधा किलो यूरिया और कपड़ा धोने वाला नीमा साबुन एक पैकेट छोटी। हम मोथा घास, दूब घास को जड़ से ख़त्म करने के लिए जो वीडियो बनाए हैं उसको देख के आप लोग ये मोथा घास और दूब घास जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। तो आप देख लीजिए कि पंद्रह दिन के बाद दूब घास, मोथा घास ये जड़ से एकदम ख़त्म हो गया है। अब इसमें हम लोग एक फसल मूली की करेंगे, फिर उसके बाद ठंडी में आलू की फसल करेंगे इसी में। तो हमारा मूली का वीडियो है, आप लोग देख लीजिए। अब ये मूली बोने वाले हैं, बीस अगस्त को मूली बोएंगे इसी खेत में। इसीलिए इसमें घास, मोथा घास, दूब घास को ख़त्म करने के बाद ही मूली बोएंगे। किसान भाइयों, आप लोग भी मूली की खेती अगर करना चाहते हैं तो इसमें लंबा फ़ायदा होगा। तो पहले उसमें घास खेत की नष्ट कर दीजिए ताकि खेती, कोई भी खेती हो अच्छी से हो सके। तो इसका छिड़काव करने के बाद दवा, ये पंद्रह दिन बीत गया है। छिड़कने के पंद्रह दिन के बाद का वीडियो है किसान भाइयों ये। ये आप देख सकते हैं कि इसमें पूरी तरह से उचार रहे हैं। ये देख लीजिए, ये देख लीजिए, इसका जड़ एकदम पूरी सड़ गई है। अब ये दोबारा अब इस, इस समय नहीं होगी, फिर उसके बाद एक साल तो, एक साल के लिए तो ख़त्म हो जाएगी। तो किसान भाइयों, आप भी आपके खेत में अगर इस तरह का खरपतवार है तो आप भी इसका छिड़काव करें। इसका छिड़काव करने के बाद आप एकदम खेत सफ़ा हो जाएगा। तो किसान भाइयों, हम आपको बता दें कि आप चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हम खेती के बारे में जो जानकारी देते हैं वो आपको सबसे पहले पहुँचे। तो किसान भाइयों, इस तरह से घास ख़त्म करने के बाद चाहे जो खेती कीजिए, खेती अच्छी रहेगी। नहीं, नमस्कार।